लड़की उनका परिवार वो बहुत भयभीत में है और रात को पहरेदारी करना पड़ रहा है। दिन में वो सो रहे हैं, रात को पहरेदारी करना पड़ रहा है।
वहाँ से हाईजैक किया जा रहा है, उनके साथ बलात्कार किया जा रहा है, ये बहुत, और उनको हत्याएं किया जा रहा है। ये बहुत ही और ये निंदनीय विषय है और ये चिंताजनक विषय है।
एक बार फिर Bangladesh में जिस तरह का के माहौल बना था फिर बनने को जा रहा है, जो कि भारत की भारत ने शरण दी थी, क्या कुछ आ, कहना चाहेंगे, किस तरह का आ, माहौल है?
Bangladesh में मेरे परिवारजन हैं, वहाँ पे मेरे जो ख़ानदानी लोग हैं वहाँ रहते हैं, लेकिन स्थिति बहुत भयावह है। वो रात को भी सो नहीं पा रहे हैं। स्थिति इतना ख़राब है कि उग्रवादी लोग आ जा।
Bangladesh में भड़की हिंसा का असर अब उत्तराखंड तक आ पहुंचा है, क्योंकि उधम सिंह नगर के दिनेशपुर में रह रहे लोगों के रिश्तेदार Bangladesh में फंसे हुए हैं। अब वहां हो रही हिंसा के चलते रिश्तेदारों की सुरक्षा को लेकर ये काफी परेशान और चिंतित हैं और देश के प्रधानमंत्री narendra modi से मदद की गुहार लगा रहे हैं। दिनेशपुर में रह रहे स्थानीयों ने बताया कि वीडियो कॉलिंग के माध्यम से वहां रह रहे अपने रिश्तेदारों का हालचाल लगातार जान रहे हैं। वहां की स्थिति इतनी भयावह है कि बयां करना मुश्किल है, क्योंकि वहां पर घरों में डकैती, लूटपाट, महिलाओं के साथ छेड़छाड़ की जा रही है, मारपिटाई की जा रही है। इतनी स्थिति नाजुक है कि भय का माहौल बना हुआ है।
और इस वक्त हम पहुंचे हैं जो कि उधम सिंह नगर में, उधम सिंह नगर का दिनेशपुर है। दिनेशपुर में यहाँ के लोग जो कि Bangladesh के रहने वाले, जो कि इनके रिश्तेदार हैं, उन लोगों ने चिंता व्यक्त की है। इन लोगों से हम बातचीत करेंगे और जानेंगे कि क्या किस तरह की उन्होंने चिंता है और कितने लोग यहाँ से रहते हैं। भाई साहब, सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे, जिस तरह से कि Bangladesh में लोग रह रहे हैं, आपको किस तरह की चिंता है?
मेरे परिजन वहाँ उपस्थित है अभी भी, जैसे मेरी दीदी, मेरी बुआ की लड़की, उनका परिवार वो बहुत भयभीत में है और रात को पहरेदारी करना पड़ रहा है। दिन में वो सो रहे हैं, रात को पहरेदारी करना पड़ रहा है उनको।
किस तरह का डर है, क्या क्यों है चिंता, क्या वजह है?
चिंता का विषय ये है कि Bangladesh में जो अभी शुरू हुआ है फिलहाल छात्र संघ के आड़ में और आईएसआई और आतंकवादी जो संगठन है, ये बैक से और विदेश की ताकत सामने ये दिखाया गया कि ये केवल जो है छात्र है, लेकिन उसके आड़ में भयंकर और अराजकता पैदा कर दिया। जो राष्ट्रपिता है वहाँ कह हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी हैं, वहाँ के राष्ट्रपिता जो मुजीबर रहमान जी है, उनको मूर्ति को तोड़ा गया है। जहाँ जहाँ उनका मूर्ति था वो मूर्ति को तोड़ा गया है, जहाँ उनका निवास था शेख हसीना जी का।
सबसे सबसे बड़ा इस टाइम जो है जो हमें चिंता है कि वहाँ पर हमारा रिश्तेदार फंसे हैं, किस तरह की चिंता है, किससे क्यों है ऐसा चिंता कि मुस्लिम जो कि बता बताना है कि वहाँ के हिंदुओं को प्रताड़ित किया जा रहा है।
हाँ बिल्कुल, अवश्य वहाँ के मंदिरों को वहाँ के हिंदू घरों को चुन चुन कर देख देख कर और वहाँ के जो आतंकवादी संगठन है उन घर को तोड़ा जा रहा है, उन मंदिरों को तोड़ा जा रहा है, वहाँ के माँ बेटियों को वहाँ से हाईजैक किया जा रहा है, उनके साथ बलात्कार किया जा रहा है, ये बहुत और उनको हत्याएं किया जा रहा है। ये बहुत ही और ये निंदनीय विषय है और ये चिंताजनक विषय है।
एक बार फिर Bangladesh में जिस तरह का कि माहौल बना था फिर बनने को जा रहा है, जो कि भारत की भारत ने शरण दी थी, क्या कुछ आ, कहना चाहेंगे, किस तरह का आ, माहौल है?
Bangladesh में मेरे परिवारजन हैं, वहाँ पे मेरे जो ख़ानदानी लोग हैं वहाँ रहते हैं, लेकिन स्थिति बहुत भयावह है। वो रात को भी सो नहीं पा रहे हैं। स्थिति इतना ख़राब है कि उग्रवादी लोग आ जाते हैं और उनकी बहन बेटी के साथ साथ उनके साथ भी अत्याचार करते हैं, मारते पीटते हैं और कई लोगों को जला दिया गया वहाँ पे। मेरे ख्याल से चार पाँच हज़ार लोगों को वहाँ पे हत्याएँ कर दी गई है। बहुत ही माहौल अराजकता का है। हम लोग जब वहाँ देश छोड़ के आए थे तो हम नहीं चाहते थे कि Bangladesh बने, क्योंकि हम लोग अखंड भारत के नागरिक हैं। तो कहीं ना कहीं हम नहीं चाहते थे कि भारत के टुकड़े हों, लेकिन मजबूरी और परिस्थितियों ने ये विवश किया। लेकिन हम लोग वहाँ पे नहीं रुके, हम लोग अपने भारतवर्ष से चले आए। मैं आदरणीय मोदी जी से कहना चाहूँगा, मोदी जी ने स्टेप उठा लिया है। आदरणीय अमित शाह और डीजीपी और इन अधिकारियों से एक वार्ता भी हो चुकी है कि जो भारत में शरण लेना चाहते हैं उनको शरण दिया जाएगा। लेकिन मैं अविलंब कहता हूँ, इसको टाइम ना लिया जाए और अविलंब जो लोग भारत आना चाहते हैं उनको शरण दिया जाए।
किस तरह की वहाँ की स्थिति है और क्या आपको चिंता है रिश्तेदारों की?
असल में Bangladesh में जो माहौल है इस टाइम, ये कोई कट्टरपंथी संगठन नहीं, ये है जब मतलब ये आपका रजाकार जो बोलता है, उन्नीस सौ इकहत्तर में भी था, अभी भी वो निकल गया। और इन लोग रजाकार जो है, ये कतिपय लोग जो है ये सब औरत के साथ दर्शन, राहजानी, छिनताई, लुटेरा। और कई कई तो आजकल को फेसबुक का ज़माना है, तो शायद आप भी देखा होगा कि कई कई नदी में मार के नदी में बह दे रहा है। यही स्थिति आजकल Bangladesh हिंदू के साथ चल रहा है।
इनसे हम और भी जानेंगे कि किस तरह का माहौल है, कैसे रिश्तेदार आपके फंसे हैं, क्या कहेंगे?
सोचिए, जिस देश में प्रधानमंत्री सुरक्षित नहीं है उनको अब भारत में शरण लेनी पड़ रही है, तो उस देश के हालत का अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि उस देश के लोग कितने डरे हुए हैं। खासकर हिंदू जो लोग हैं, जो अल्पसंख्यक हैं वहाँ पे, उनकी आबादी 24 परसेंट थी, आज उनकी तादाद जो है ओनली सात परसेंट रह गई है। तो इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं वो कितने डरे हुए हैं। लोग बॉर्डर क्रॉस करने के लिए उतावले हैं, लेकिन उनको कोई आसरा नहीं दे रहा है। सी ए सी डबल ए जो है, जो भारत सरकार की जो मुहिम है, उस पर उन लोगों को थोड़ा भरोसा है, उम्मीद है प्रधानमंत्री जी उनकी बात रखेंगे, उनको कुछ ना कुछ
आपके रिश्ता रिश्तेदार फंसे हैं, किस तरह की चिंता है?
चिंताएँ सबके लिए हैं।
खासकर अल्पसंख्यकों के लिए, चाहे हिंदू हो, चाहे क्रिश्चियन हो, चाहे बौद्ध धर्म के लोग हो, सिर्फ हिंदू नहीं है, बौद्ध धर्म भी है। और कहीं ना कहीं रात को खासकर चिंताएं और बढ़ जाती है, रात को चोरी डकैती हो जाती है, आगजनी हो रही है। वहाँ पे एक राहुल आनंद करके हैं, वो बहुत प्रख्यात गायक है, पूरे विश्व में, विश्व पटल में उनका राज है। आज देखिए उनके घरों को जलाकर फूंक डाला गया। तो ये जो इस तरह की अराजकता हो रही है तो देश के लिए कहीं ना कहीं बहुत नुकसान की चीज़ें हैं।
जिस तरह से कि हमारे साथ और भी हैं लोग, उनसे भी हम जानेंगे। भाई साहब बताना चाहेंगे, जिस तरह से Bangladesh में तख्ता पलट बेशक हो चुका है, लेकिन हिंसा अभी भी भड़की हुई है, हिंदुओं को प्रताड़ित किया जा रहा है, क्या कहना चाहेंगे?
सबसे पहले बात तो मैं कहना चाहूँगा, ये पूरा सुनियोजित तरीके से ये प्लान किया है। अमेरिका ने अपना एक मैंने पोपट जैसे Bangladesh का नया नेता बनाकर वहाँ भेज रखा है। अमीरा अमेरिका खुद चाह रहा है कि Bangladesh से शेख हसीना की सरकार हटे, लेकिन उनके अभी चुने हुए प्रधानमंत्री खुद कहते हैं कि अगर हिंसा हुई तो मैं इस्तीफा दे दूंगा। तो एक तरीके की नौटंकी कर रहे हैं और कुल मिला के पाकिस्तान से समर्थित जमा जो जमात है, जमात इस्लाम का, और इनका पूरा प्रोपेगेंडा इन्होंने खाली छात्रों को यूज़ करके कुल कुल मिला के तख्ता पलट करके इस्लामिक कंट्री बनाने के लिए एक उनका एक पूरा जो एजेंडा चल रहा था उसको एक सुनियोजित तरीके से पूरा कर रहे हैं।
जिस तरह से आपके रिश्तेदार फंसे हैं, कैसी चिंता व्यक्त कर रहे हैं?
चिंता है, मेरे मेरी बुआ है, मेरे भाई लोग हैं वहाँ पर, और खासकर वो शहर में ही है, ढाका से थोड़ा दूर है, टांगाइल में। तो उनसे मेरी बात हुई, वो स्कूल भी चलाते हैं, वो घरों के अंदर बंद है और उनसे उगाही उगाही की जा रही है पैसों की, उनको जीवन अपनी सुरक्षा करने के लिए लोग उनको पैसे देने पड़ रहे हैं।
जिस तरह से कि हमारे साथ और भी हैं यहाँ पर, भाई साहब आप बताना चाहेंगे?
जी, Bangladesh में जो स्थिति अभी वर्तमान समय में बनी हुई है वो काफ़ी चिंता चिंताजनक है और निंदनीय है। जिस प्रकार से हम सोशल मीडिया में टीवी न्यूज़ चैनल के माध्यम से देख रहे हैं कि वहाँ के लोगों को सरेआम सड़क पे दौड़ा दौड़ा कर मारा जा रहा है, सरेआम जिंदे इंसान को, जिंदा इंसान को भी जला दिया जा रहा है। जितने भी लोग वहाँ पे बसे हैं, कभी खौफ में हैं, रात को नींद नहीं आ रही उनको, वो रात को जाग जाग कर अपना मतलब प्राण बचा रहे हैं।
आपके कौन रिश्तेदार फंसे हैं जिनकी चिंता है?
चिंता बहुत, कुछ रिश्तेदार हमारे वहाँ हैं, उनका उनसे मेरी भी बात हुई है कि वो बोल रहे कि हमारे बहुत मतलब डरावना
आपसे क्या कुछ गुहार लगा रहे हैं, क्या भारत लेने के वो गुहार लगा रहे हैं, क्या गुहार लगा रहे हैं वो?
हमसे एक गुहार लगा रहे कि कहीं देखो, अगर कहीं अगर भारत सरकार से बात करके देखो, अगर हमें कोई शरण मिल जाए। मैं निवेदन करना चाहूँगा केंद्र सरकार से, जिन्होंने सी ए बिल लागू करा है, आशा करता हूँ कि सी ए बिल के तहत जितने भी हमारे खाली Bangladesh ही नहीं और भी जितने भी देश में हिंदू प्रताड़ित हो रहे हैं उनको भी भारत में पुनर्वसन किया जाए।
जिस तरह से हमारे साथ में और भी हैं, इनसे भी हम जानेंगे कौन रिश्तेदार हैं आपके वहाँ पर?
हमारे हम तो हमारे पूर्वज हम उधर से ही यहाँ पहले भी शरणार्थी आए हैं।
चिंता तो है, सब चिंता है और ये जो भी कार्यक्रम हुआ है सब सोची समझी रणनीति के तौर पे हुआ है और हिंदुओं को टारगेट किया गया है। अभी वहाँ का जीवन बहुत ही भयभीत है। हमारे जितने भी लोगों से बात हुई सब भयभीत में रह रहे हैं। रात को मतलब महिलाओं को अलग रखा जा रहा है, पुरुषों लोग अलग रख के रात भर पूरे।
किस तरह की गुहार लगा रहे हैं जिनसे बात हो रही रिश्तेदारों से?
बस हम भारत सरकार से यही गुहार लगा रहे हैं कि <clears throat> जितने भी हमारे हिंदू समाज के लोग हैं उनको यहाँ शरण के तौर पे लाया जाए, लाके उनको हिंदुस्तान के अलावा दूसरा किसी देश में इनकी बातें नहीं सुनेंगी, इसलिए हम सभी लोगों से मतलब कारण कर रहे हैं कि उनको लेके आया जाए यहाँ पर, जो भी हमारे है नेतृत्व करने वाले।
जिस तरह से हमने यहाँ पर जो कि दिनेशपुर है, उधम सिंह नगर दिनेशपुर है, हमने लोगों से बातचीत की और यहाँ पे साफ तौर पे लोगों का कहना है कि जो कि भले ही Bangladesh का तख्ता पलट हो चुका है, लेकिन यहाँ जो जो यहाँ के रिश्तेदार हैं उन्हें बहुत ज़्यादा चिंता है। लेकिन ए, बात की जाए, ए, मैं ज़रा थोड़े से और ये बात करना चाह रहे हैं, भाई साहब क्या कहना चाहेंगे?
मैं भारत सरकार से पुरजोर अपील करना चाहूँगा कि सीए में छोड़ दिया जाए। कहीं ना कहीं जो Bangladesh से हमारे हिंदू जो अल्पसंख्यक यहाँ आना चाहते हैं उनको आने में छोड़ दिया जाए और उनको कि जब हिंदुस्तान में आए तभी उनको नागरिकता में दी जाए। इस तरीके से प्रावधान किया जाए कि जो भी हिंदू हिंदुस्तान में आएगा उनको नागरिकता मिलेगा। इस तरीके से छूट दिया जाए। मैं भारत सरकार से अपील करना चाहता हूँ।
जिस तरह से हम लोगों ने बातचीत की है, इन लोगों का साफ तौर पे कहना है कि जो कि भारत सरकार से इतनी उम्मीद है जो कि सीएए लागू किया गया है, इनका साफ तौर पे कहना है कि उन्हें शरणार्थी के तौर पर उन्हें वहां से लाया जाए और उनके जो कि यहाँ के रिश्तेदार फंसे हैं उन्हें निकाला जाए। ये मोदी सरकार से पूरी तरीके से गुहार लगा रहे हैं। मैं अपने सहयोगी हरीश सैनी के साथ रमेश चंद्रा, उत्तराखंड तक।